नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि इन दिनों अपने फिटनेस को बरकरार रखना सबसे ज्यादा जीवन लाइफ में अहम रोल हो गया है। बात किया जाए मॉर्निंग walk करना या फिर दौड़ना या फिर कहा जाए तो एक्सरसाइज करना, ये हमारे दिनचर्या में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन जब ये बातें निकलकर सामने आए कि हमारे देश के Chief Justice ऑफ इंडिया, हमारे न्यायाधीश इन तमाम चीज़ों से दूरी बना लिए हैं, तो आप भी यकीन नहीं करेंगे और ये काफ़ी हैरान वाली बात है। जैसे Chief Justice ऑफ इंडिया के शपथ के बाद ऐसी तमाम मुद्दों पर अब कहा जाए तो सोशल मीडिया ट्रेंडिंग के साथ साथ लोगों ने सवाल खड़े करना शुरू कर दिए हैं और ये सबसे चर्चे का विषय बन गया है कि देश को चलाने वाला, देश को न्याय को चलाने वाला व्यक्ति इन तमाम एक्सरसाइज फिटनेस से दूरियां बना लिया है। ऐसे किसी का भी जवाब नहीं होगा कि जो कह दे कि वो फिटनेस को बरकरार नहीं रखे होंगे। ऐसे तमाम प्रश्न उठते हैं, लेकिन इसके बाद के जो परिणाम है वो काफ़ी चौंकाने वाले हैं। आखिरकार जस्टिस है कौन, ये भी सबसे बड़ा सवाल है। कहाँ के रहने वाले, आज तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे और एक एक कर हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिरकार ये सवाल क्यों उठाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि देश के बनने वाले Chief Justice यानी कि मुख्य न्यायाधीश दौड़ना ही बंद कर दे या यूं कहे कि walk करना छोड़ दे, तो ये काफी हैरान करने वाली बात है, क्योंकि ऐसा हो सकता है जो देश को न्याय दिलाने में सबसे ऊंचे पद पर बैठने जा रहा है, लेकिन क्या वजह रही कि मुख्य न्यायाधीश जस्टिस संजीव खन्ना की ऐसा करना पड़ा और साथ में कहा जाए तो ऐसे क्यों वो अपने फिटनेस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। लेकिन जानते हैं सबसे पहले कि संजीव खन्ना कौन है, तो आपको बता दें कि जस्टिस संजीव खन्ना का जन्म 14 मई 1960 को दिल्ली में जन्मे और कहा जाए तो दिल्ली एचसी के पूर्व जस्टिस परिवार से हैं। स्कूली शिक्षा दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से की है और 1980 में दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन की, डीयू के कैंपस लॉ सेंटर से कानून की पढ़ाई की। उन्नीस सौ तिरासी में दिल्ली बार काउंसिल में वकील बने। तीस हजारी में बाद में दिल्ली के कोर्ट में प्रैक्टिस की। अब आखिर उन्होंने पद संभालने से पहले walk करना क्यों छोड़ दिया है? दरअसल हुआ क्या कि पिछले महीने के आखिर में अगले मुख्य न्यायाधीश के तौर पर उनकी नियुक्ति का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद में उनको सुरक्षा कर्मियों के साथ सुबह की सैर पर जाने की सलाह दी गई। अब जस्टिस खन्ना ने ऐसा करने से साफ तौर पर इनकार कर दिया और कहा कि उन्हें इस तरह की आदत बिल्कुल भी नहीं है, वह अकेले ही घूमना पसंद करते हैं। उन्होंने सुरक्षा प्रोटोकॉल को देखते हुए सुबह की सैर को पूरी तरह छोड़ने का फैसला किया। अब जस्टिस खन्ना दिल्ली में हर सुबह लोधी गार्डन एरिया और अपने घर के आसपास कई किलोमीटर तक अकेले टहलते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कोई उन्हें पहचान नहीं पाएगा, लेकिन अब ये संभव नहीं है। यानी उन्होंने वॉक सुरक्षा घेरे के साथ करने से साफ मना कर दिया है। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि उनके फिटनेस को बरकरार न करने की उनकी खुद की पोस्ट हुई। कहा जाए तो वो जब भी बाहर जाते थे तो उनके साथ सुरक्षाकर्मी तैनात रहते थे, जिसके कारण उन्हें ये चीज़ें काफ़ी शर्मिंदगी और कहा जाए तो पसंद नहीं आती थी। वो चाहते थे कि वो हमेशा से अकेले वॉक करे, अकेले अपने फिटनेस पे बरकरार रखे, लेकिन जब भी वो सुबह वॉक के लिए निकलते थे तो उनके साथ उनके सुरक्षाकर्मी मौजूद रहते थे, इसलिए उन्होंने वॉक करना ही छोड़ दिया। और कहा जाए तो आसपास के जगहों पर वो जाया करते थे जहां लोग उन्हें पहचान नहीं पाए, लेकिन अब ये भी उनके लिए संभव नहीं है, इसलिए वो सीधा-सीधा अपना वॉक और कहा जाए तो एक्सरसाइज ही छोड़ दिए हैं। तो आज के लिए इतना ही। ऐसी तमाम छोटे-छोटे अपडेट्स के लिए, कहा जाए बड़ी खबरों के लिए तो बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।